राजनात सेहीं जी, हर्दिप सींपूरी जी, अजय भर्ड जी, काउचल किसोर जी, चीफ अफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिंद रावज जी, तीनों सेनाओं के प्रमूख, बरिष्ट अधिकारिगान, अन्य महारुभाव, देवियों और सज्जनों, आजहादी के 75 वे वर्ष में, आज हम देश की राजधानी को, नए भारत की आवश्यक्ताओं, और आकांख्षाओं के अनुसार, विक्सित करने की तरफ, एक महत्वपूर्ण कदम बढ़ा रहे हैं, ये नया डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स, हमारी सेनाओं के कामकाच को, अधिक सुविधा जनक, अधिक प्रभावी बनाने के प्रयासों को, और ससक्त करने वाला है, इन नई सुविधाओं के लिए, डिफेंस से जुड़े सभी साथियों को, मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं, साथियों, आप सभी परिचीत है, कि अभी तक, डिफेंस से जुड़ा हमारा कामकाच, दूसरे विश्वयूत के दोरान बनाये गए, हट्मेंट से ही चल रहा था। ऐसे हट्मेंट, जिनको उस समय, गोड़ों के अस्तबल और बैरकों से सम्बंदी जरूरों के अनुसार बनाये गया था। आजहादी के बात के दसकों में इनको रक्षा मंत्रा ले, फल सेना, नव सेना, और वायू सेना के दप्तरों के रूप में विख्षित करने के लिए समय समय पर हल्की फुली मरंबत हो जाती थी, कोई उपर के अधिकारी आने वाले तो थोड़ा पेंटिंग हो जाता था, और ऐसे ही चलता रहा, इसकी जब बारी क्यों के मैंने देखा, तो मेरे मिन में पहला विचारी आया कि ऐसी बुरी अवस्ता में हमारे इतने प्रमूख सेना के लोग देश की रक्षा के लिए काम करते हैं, इसकी इस हालत के सबन्द में हमारे दिल्ली के मीडिया ने कभी क्यों लिखा क्यों नहीं, यह मेरे मन में होता था, वरना यह ऐसी जगा थी कि जुरूर को इनको अलोचना करता कि भारत सब्कार क्या कर रही है, लेकिन पता नहीं, किसी ने इस प्रधान नहीं दिया, इन हट्मेंट्स में आने वाली परेशानियों को भी आप लोग भली भाती जानते हैं, आज जब 21 सदी के भारत की सञ्य ताकत को हम हर लिहाज से आधुनिक बनाने में जूटे हैं, एक से एक आधुनिक हत्यारों से लेस करने में जूटे हैं, बॉर्डर इंफ्रस्रेक्टर को आधुनिक बनाया जा रहा है, चीफ अब डिफेंस टाप के माध्यम से सेनाओं का कोडिनेशन बहतर हो रहा है, सेना की जरुरत की प्रोकृर्मेंट जो सानों साल चलती थी, वो तेज हुई है, तब देश की रक्षा सुरक्षा से जुड़ा कामकाच, दसों को पुराने हट्मेंट से हो, ये कैसे संभव हो सकता है, और इसलिए इन सीतियों को बदलना भी बहुत जरूरी था, और मैं ये भी बताना चाहूंगा, कि जो लोग सेंट्रल विश्टा के पोजेक के पीछे डंडा लेकर के पड़े थे, ये बड़ी चतुराई से बड़ी चालाकी से, सेंट्रल विश्टा पोजेक का ये भी एक हिस्सा है, साथ हजार चे अधिक सेना के अपसर जहां काम करते हैं, वो व्यवस्ता विक्सित हो रही हैं, इस पर बिल्कुल चूप रहते थे, क्योंकि उनको मालूम था, कि जो ब्रह्म फैलाने का इरादा, जूट फैलाने का इरादा है, जैसे ही इस बात की सामने आएगा, तो फिर उनके सारी गबबाजी चल नहीं पाएगी, लेकिन आज देश देख रहा है, कि सेंट्रल विस्टा के पीशे हम कर क्या रहे हैं, अब देखिए, अब केजी मार्ग और अफरीका एवन्यू में बने ये आधुनिक आफिस, रास्त की सुरक्षा से जुड़े हर काम को प्रभावी रुप से चलाने में बहुत मदद करेंगे, राजधानी में आधुनिक डिफेंस एंकलेव के निर्मान की तरफ ये बड़ा और महत्वपून स्टैप है, जवानों और कर्मचारियों के लिए हर्ज जरूरी सुविदा दी गई है, और मैं आज देश वास्यों के सामने मेरे मन में जो मन्तन चल रहा था, उसका भी जिक्र करना चाहता हूँ, 2014 में आपने मुझे सेवा करने का सवभाग्य दिया, और तब भी मुझे लगता था कि ये सरकारी दप्तरों के हाल ठीक नहीं है, संसद भवन के हाल ठीक नहीं है, और 2014 में आकर के ही मैं पहला ये काम कर सकता था, लेकिन मैंने वो रास्ता नहीं चुना, मैंने सबसे पहले भारत की आन, बान, शान, भारत के लिए जीने वाले, भारत के लिए जूजने वाले, हमारे देश के बीर जवान, जो मात्र भूमी के लिए शहीद हो गए, उनके आस मारक बनाना सबसे पहले तैकिया, और आज, जो काम आज़ादी के तुनंत बाद होना चाहिए था, वो काम, 2014 के बाद प्रारम हुआ है, और उस काम को पुर्ण करने के बाद, हमने अमारे दप्तरों को ठीक करने के लिए, सेंट्रल विस्था का काम उठाया, सबसे पहले हमने याद किया, मेरे देश के वीर शहीदों को, वीर जवानों को, साथियों, यह जो निर्मान कारियों हुआ है, काम काज के साथ साथ यहां, आवासिय परिश्थर भी बनाए गए हैं, जो जवान, 24 बाइस सेवन, महत्वपूर्ण सुरक्षा कारियों में लगे रहते हैं, उनके लिए जरूरी आवास, कीचर्ण, मैज, इलाज से जुड़ी आधुनिक सुविधाएं, इन सब का भी निर्मार किया गया है, देश भर से जो हजारों रिटाइड साइनिक, अपने पुराने सरकारी कामकाज के लिए यहां आते हैं, उनको भी अब उनके उमर के एक स्थिती पर वो पहुँचे हैं, उनका भी विशेश खयाल रखना, उनको ज़्यादा परेशानी ना हो, इसके लिए भी उचीत कनेक्टिविटी का यहां ध्यान रखा गया है, एक अच्छी बात यह भी है, जो बिल्लिंग अब बनी हैं, वो इको फ्रेंडली है, और राजधानी के भवनों का जो पुरातन रंग रूप है, जो उसके पहचान है, उसको बरकरार रखा गया है, उसको बनाय रखा गया है, भारत के कलाकारों की आकर्शक कलाकुर्थियों को आप मंदिर भर भारत के प्रतिकों को यहां के परिसरों में स्थान दिया गया है यानि दिल्ली की जीवन्तता और यहां के परियावरण को सुरक्षित रखते हुए हमारी सांस्कृतिक विवितता का आधूनिक स्वरूब यहां हर कोई अनुभव करेगा साथियों दिल्ली को भारत की राध्धानी बने सों वर्षे अधिक का समय हो गया है सों वर्षे अधिक के इस कालखन में यहां की आवादी और अन्य परिस्थित्यों में बहुत बड़ा अंतर आ चुका है जब हम राध्धानी की बात करते हैं तो वो सिर्फ एक शहर नहीं होता है किसी भी देश की राध्धानी उस देश की सोच उस देश के संकल्प उस देश का सामर्थ और उस देश की संस्कृति के प्रती होती है भारत तो लोक तंत्र की जननी है इसलिए भारत की राजधानी ऐसी होनी चाहिए जिसके कैंद्र में लोक हो जनता जनारदन हो आज जब हम इस अफ लिविंग और इस अफ डूइंग बिजनेस इस पर फोकस कर रहे हैं तो इसमें आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की भी उतनी ही बड़ी भूमिका है सेंट्रल विस्ट्रा से जुड़ा जो काम आज हो रहा है उसके मुल में यही भावना है इसका विस्तार हमें आज शुरू हुई सेंट्रल विस्ट्रा से जुड़ी वेब साइट्स में भी दिखता है साथियों राजधानी की आकांच्छाओं के अनुरूप दिल्ली में नए निर्मार पर बीते वर्षों में बहुत जोर दिया गया है देश भर से चुड़कर आए जन प्रतिनिध्यों के लिए नए आवास हो अंबेडकरजी की स्मृतियों को संजोने के प्यास हो अनेग नए भवन हो जिन पर लगातार काम किया गया है हमारी शेना, हमारे शहीदों, हमारे बलिदानियों के सम्मान और सुविदा से जुड़े राष्टियस मारक भी इसमें शामिल है इतने दसकों बाद, सेना, अर्थसैनिक बलों और पुलिस बल के शहीदों के लिए राष्टियस मारक आज दिल्ली का गवरो बढ़ा रहा है और इनकी एक बहुत बड़ी विशेशता ये रही है कि इन में से अधिकतर तए समय से पहले पूरे किये गए है वरना सरकारों की पहचान यही है होती है, चलती है, कोई बात ने चारशे में नयतों देश स्वाभाविक हैं, हमने एक नया वर्क कल्चर सरकार में लाने का इमानदारी से प्रयास किया है ताकि देश की संपत्ती बरबात न हो, समय सिवा में काम हो, निर्धारित खर्च से भी कुछ कम खर्च में क्यों न हो और प्रफेशनल इजब हो, एफिसेंसी हो, इन सारी बातों पर हम बल दे रहे हैं ये सोच, ये अप्रोच में आई एफिसेंसी का एक बहुत बड़ा उधारण आज यहां प्रस्तूत है डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स का भी जो काम, चोबिस महने में पुरा होना था वो सिर्फ बारा महने के रिकॉर्ड समय में कम्प्रीट किया गया यहने पचास प्रतीशत समय बचा लिया गया वो भी उस समय जब कोरोना से बनी परिस्तितियों में लेबर से लेकर लोकडाउं दिखना अफलाना न जाने कितने सारी कठिनाईयों से बीच में गुजरे है इन तमाम प्रकार की चुनवतियान सामने थी करोना काल में सैंकडो स्त्रमिकों को इस प्रोजेक्ट में रोजगार मिला है इस निर्मान कारिय से जुड़े सभी स्त्रमिक साथी सभी इंजीनियर सभी कर्मचारी अधिकारी यह सब के सब इस समय सीमा में निर्मान के लिए तो अभिदन के अधिकारी है लेकिन साथ साथ कोरोना का इतना भयानक जब खौब था जीमन और मुर्तियू के बीच में सवालिया नसान थे उस समय भी राष्ट निर्मान के इस पवित्र कारिय में जिन जिन लोगों ने योगदान किया है पुरा देश उनको बढ़ाई देता है पुरा देश उनका अभिनंदन करता है यह दिखाता है कि जम नीती और नीयत साथ हो इच्छा शक्ति प्रबल हो और प्रयास इमांदार हो तो कुछ भी असंभव नहीं होता है सब कुछ संभव होता है मुझे विश्वास है देश की नई पार्लामेंट बिल्लिंग का निर्मान भी जैसे हरदीप जी अभी बड़े विश्वास के साथ बता रहे थे तैस समय सीमा के भीतर ही पूरा होगा साथियों आज कंस्रक्शन में जो तेजी दिख रही है उसमें नई कंस्रक्शन टक्नोलोजी की भी बड़ी भूमिका है डिफेंस ऑफिस कॉंप्लक्श में भी पारम पारीक आर्शी सी निर्मान के बजाए लाइट गेस टील फ्रेम तक्नीक का उप्योग किया गया है नई तक्नीक के चलते ये भवन आग और दूसरी प्राकृतिक आपदाओं से अधिक सुरक्शित है इन नए परिशनों के मनने से दरजनों एकर में फैले पूराने हटमेंस के रख रखाओं में जो खर्च हर वर्ष करना पड़ता था उसकी भी बच्चत होगी मुझे खुशी है कि आज दिल्ली ही नहीं बलकि देश के अन्य शहरों में भी स्मार्ट सुविधाएं विक्सित करने गरीबों को पक्के घर देने के लिए आधुनिक कंस्रक्शन टेक्नलोजी पर फोकस किया जा रहा है देश के छे शहरों में चल रहा लाइट हाउस प्रजेक इस दिशा में एक बहुत बड़ा प्रयोग है इस सेक्टर में नए स्टार्ट अप्स को प्रोसाइद किया जा रहा है जिस पीड और जिस स्केल पर हमें अपने अर्बन सेंटर्स को ट्रांस्फर्म कर रहा है वो नई टेक्नलोजी के व्यापक उप्योग से ही संभव है साथ क्यों यह जो डिफेंस आफिस कॉंप्लेक्स बनाए गए हैं यह वर्क कल्चर में वर्क कल्चर में आये एक और बढ़लाव और सरकार की प्रात्फिक्ता का प्रतिमीम है यह प्रात्फिक्ता है उपलब्द लेंड का सदुप्योग और सिर्फ लेंड ही नहीं हमारा यह विश्वास है और हमारा प्रयास है कि हमारे जो भी रिसोर्सी है हमारी जो भी प्राकृतिक संपदाएं है उसका अप्टिमम यूटिलाइजेशन होना चाहिए अनाप सनाप ऐसी संपदा की बरबादी अब देश के लिए उचीत नहीं है और इसी सोच के परडाम स्वरुप सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट के पास जो जमीने हैं उनके प्रापर और आप्टिमम यूटिलाइजेशन पर परफेक्ट प्लानिंग के साथ आगे बढ़ने पर बल दिया जा रहा है यह जो नए परिशर बनाए गए हैं वो लगभव तेरा एकड़ भूमी में बने हैं देशवासी आज जब यह सुनेंगे जो लोग दिन रात हमारे हर काम की आलोचना करते हैं उनको जरा उनका चहरा सामने रकर के इन चीजों को सुनें देशवासी दिल्ली जैसे इतने महत्वपूर्ण जगा पर 62 एकड़ भूमी में राज धानी के अंदर 62 एकड़ भूमी में इतनी विशाल जगा पर यह जो हटमेंस बने हुए थे उसको वहां से हमने सिट किया और उत्तम प्रकार की आधुन की बवस्ता सिरफ तेरा एकड़ भूमी में थर्टीन एकड़ भूमी में निर्माण हो गई देश की संपति का कितना बड़ा सदुप्योग होगा यानि इतनी बड़ी और आधुनिक स्वीधाओं के लिए पहले के मुकाबले लगबग पाज गुना कम भूमी का उप्योग हुआ है साथियों आज़ादी के अमरितकाल यानि आने वाले 25 सालों में नए आत्म निर्भर भारत के निर्माण का ये मिशन सब का सब के प्रयाश से ही संबव है सरकारी व्यवस्ता की प्रोडक्टिविटी और एफिसेंसी बढ़ाने का जो बिड़ा आधेश ने उठाया है यहां बन रहे नए भवन उस सपनों को सपोर्ट कर रहे हैं उस संकल्प को सांकार करने का विश्वाद जगा रहे हैं कॉमन केंद्रियस सचिवालय हो कनेक्टेड कांफरेंस हौल हो मैट्रो जैसे पॉब्लिक ट्रांसपर से सुलब कनेक्टिविटी हो यह सब कुछ राजधानी को पीपल फ्रेंडली बनाने में भी बहुत मदद करेंगे हम सभी अपने लक्षों को तेजी से प्राप्त करें इसी कामना के साथ मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत सुबकामनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद आप सुबकामनाय देता हूं